अयोध्या को लेकर के यूपी के एक्स डीजी सूर्यकांत शुक्ला ने एक फिल्म बनाई है और उसको लेकर के उनकी क्या सोच है, बात करेंगे। सर, आपकी क्या सोच है इस फिल्म को लेकर के? अयोध्या इस वक्त चर्चा का विषय है, राम मंदिर का निर्माण हो रहा है, भव्य उद्घाटन की तैयारी है, इस फिल्म का समय ये क्यों चुना?
ये हमने अभी नहीं चुना, ये लगभग दो ढाई साल पहले से इसका निर्माण हो रहा था, अब पूरी हुई है और आ, सेंसर के लिए गई हुई है। बहुत जल्दी सेंसर के बाद ये फिल्म आ, आ जाएगी। और इसका विषय ये है कि जिस प्रकार मध्यकालीन इतिहास के दौरान विदेशी हमलावरों ने आकर देश के तमाम मंदिरों को तोड़ा, उसमें राम मंदिर अयोध्या भी था। और उसके बाद जब आज़ादी देश की हुई तो तमाम भारतवासियों ने, हिंदू धर्म के मानने वालों ने, राम भक्तों ने, सबने मिलकर एक आंदोलन चलाया और आंदोलन चलाकर फिर कोर्ट कचहरी के माध्यम से ये निर्णय हुआ और अब अयोध्या में एक भव्य राम मंदिर का निर्माण हो रहा है। और ये राम मंदिर केवल एक मंदिर नहीं होगा, ये राष्ट्र मंदिर एक प्रेरणा का स्रोत होगा पूरे देश में राम राज्य को लाने का। और उसी राम राज्य के क्रम में आज ये शो रखा गया है लखनऊ में कि लोग जाने कि आगे ये फिल्म आएगी और लोगों को प्रेरित करने के लिए मूलतः बनाई गई है और क्या-क्या अत्याचार किए गए थे विदेशियों द्वारा और हमारी संस्कृति सभ्यता कितनी महान थी, उन सब बातों को भी इसमें शामिल किया गया।
आपने अयोध्या की पृष्ठभूमि पर बनाई है, रामलला के आंदोलन को दिखाया है, आप खुद उस समय मौजूद भी रहे, आप उस सर्विस में थे, आ, कितना बदलाव आप देखते हैं और उस समय क्या माहौल था?
उस समय एक समय तो आपको याद होगा कि ऐसा आया था कि जब राम जय राम जय श्री राम का नारा लगाने पे लोग गिरफ्तार हो जाते थे। उत्तर प्रदेश में करीब सवा लाख लोग गिरफ्तार होकर के जेलों में चले गए थे सन नब्बे के लगभग। लेकिन फिर समय पलटा और लोगों की ताकत, एकजुटता काम आई और अंततः पहले आंदोलन में सफलता मिली, फिर कोर्ट से सफलता मिली, फिर हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट होते हुए जब आर्डर हो गया, तब अब मंदिर का निर्माण हो रहा है।
कितना बदलाव आप महसूस करते हैं? अयोध्या बदल रही है, एयरपोर्ट बन चुका है, रेलवे स्टेशन का नवनिर्माण हुआ है, नए पथ बने हैं, मंदिर के साथ साथ एक स्वरूप भी बदला है। आपकी उस समय आपने जो अयोध्या सर्विस के समय देखी और आपकी अयोध्या में क्या बदलाव था?
अयोध्या में तो बहुत ही धार्मिक, आध्यात्मिक और सांस्कृतिक उत्थान हो रहा है और वो पूरे देश में उसका प्रभाव पड़ रहा है। तमाम जगहों पर अब लोग आ, भारत के प्राचीन गरिमा, गौरव, महान संस्कृति को फिर से पुनर्जीवित करने के लिए लग गए हैं। तमाम संगठन बन गए हैं, तमाम आंदोलन चल रहे हैं।
और विश्व गुरु बनाने के लिए भारत को अब तमाम लोगों ने काम शुरू किया है कि हम फिर से भगवान राम के समय का राम राज्य लाकर भारत को एक महान भारत, श्रेष्ठ भारत बनाएंगे।
आप किस तरीके से फिल्म का प्रचार प्रसार करेंगे? आप चाहेंगे युवा देखें, आप सोशल मीडिया के जरिए कैसे आप इसको हर जन तक पहुंचाना चाहते हैं ताकि राम की इस इतिहास की कहानी हर तक पहुंचे?
ये भगवान राम की कहानी आ, कम है, इसमें भगवान राम के मंदिर का विध्वंस करना और उतना ही नहीं पूरे भारतवर्ष पर मुगलों, मंगोलों, तुर्कों के अत्याचार दिखाते हुए कैसे फिर उसका प्रतिकार किया भारत ने और कैसे फिर वो समय आया, इन सारी बातों को इस फिल्म में दिखाया गया है। 500 सालों में क्या क्या अत्याचार हुए, क्या क्या आंदोलन हुए और उसके पहले हमारा देश कितना महान था, इन सब बातों को चित्रित किया गया।
कैसे प्रसार करने के बारे में आपने सोचा?
इसमें जितने माध्यम हैं, चाहे वो थिएटर के माध्यम हैं, सिनेमाघर हैं, सोशल मीडिया है, ओटीटी प्लेटफॉर्म है या इंटरनेशनल जो प्लेटफॉर्म है, तो सभी माध्यमों से, क्योंकि ये केवल राम मंदिर का प्रचार नहीं है, ये भारतीय संस्कृति का प्रचार प्रसार इसमें निहित है।
साफ तौर पर जिस तरीके से अयोध्या की पृष्ठभूमि पर आप शहर बदल रहा है, नगरी बदल रही है, लेकिन उस आंदोलन से जुड़े जुड़े रहे लोगों की प्रतिक्रियाएं और अयोध्या का बदलाव किस तरीके से हुआ है वो इस फिल्म में कहीं ना कहीं आप सूर्यकांत जी ने दिखाने की कोशिश की है और कहीं ना कहीं उसी के इर्द गिर्द ये पूरी फिल्म नजर आती है। लखनऊ से कैमरामैन रोहित के साथ अभिषेक मिश्रा, आज तक।